हेलो दोस्तों आप वेलकम टो माई चैनल इस वीडियो में कुछ एलिमेंटरी सिगनल के लाप्लाज ट्रांसफोर्म फाइंड करने वाले हैं पहला हमारा डेल्टाटी डेल्टाटी का कैसे निकालेंगे देखां हमें गीविने पहला निकालता हमें लाप्लाज ट्रांसफoff spectacular देल्टाटी यादि हमें क्या गीविन टीकर स्टूझ टी तो हमारा फोर्मूला क्या होता है लाप्लाज ट्रांसफोर्म कर लाप्लाज ट्रांसपोर्म ओफ डेल्टा-टी कितना हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी डेल्टा टी XT, E की पावर ST DT, ठीक है यह होता है, तो यह डेल्टा टी है, T कस्टू किस पर, 0 पर exit करेंगा, T कस्टू 0 लगा तो हमारे function में, तो E कितना आ जाएगा, माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी, डेल्टा ट तो e की पावर यहां पर लगाऊंगा तो 0 हो जाएगा वह e की पावर s इंटू 0 लगाऊंगा dt लाप्लास टांसफर्म ओफ डेल्टा ट कितना जाएगा इन्टा आपावर साँप्रूइब सरह्ट लाप्लास टांसफर्म ढेल्टाट जो फिन पर लाप्लासर ट कितना हो टा इस इसलो डेल्टा तो कितना लोगा यह कुछ अगा rоч हो जाएगा हमारा entire को सिप्लेण हो कि ठोप है šeid ऑउसी क्या होगा entire kez plane कि हमें क्या थे आखा एक्सटी कर स्थु यह य्टी तो इसका में लाप्लास ठांसफॉर्म फाइंट करना तो लाप्लास ट्रांस्फर्म किस फाइंट करते हैं लाप्लास ट्रांस्फर्म और यूटी क्या जाएगा फॉर्मूला लगाओ क्या होता है लाप्लास ट्रांस्फर्म पहले मैं एकसी के लिए लिखता हूं यहां पर माइनस इंफिनिटी टू प्लस और 0 होती है t less than 0 के लिए तो मैं इसको आगर दो पार्ट में लिखता हूं integral को minus infinity to plus 0 xt e की पावर minus st dt plus 0 to plus infinity xt e की पावर minus st dt then क्या जाएगा ये laplace transform of xt यहाँ पे लिखलो अभी ut तो यह वाला पाट तो हो जाएगा 0, t less than 0 के लिए यह क्या होता इसकी वैल्यू जीरो होती है x t की वैल्यू हो जाएगी 1, t greater than 0 के लिए इसका क्या कर दे ना 0 to infinity e की पावर minus st dt इसका इसको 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 ग्रेट कर दो बस तो यह आगे यह लापलास transform of ut क्या जाएगा इसका? e की पावर minus st minus s 0 to infinity इसकी लिमिट लगाओ e की पावर minus infinity minus e की पावर 0 upon minus s देखो अगर s की वैल्यू greater than 0 तो यह वैल्यू क्या रहेगी? negative रहेगी अगर s की वैल्यू less than 0 हो गई तो value positive हो जाएगी ठीक है यह उपर s की वैल्यू अगर मैं negative लग दूँ तो यह negative sign खतम तो फिर यह क्या हो जागा? उपर st जो जागा positive हो जागा जब t की जगर मैं positive लगाओंगा तो value क्या जाएगी? e की पावर infinity जो की exit ने करेगा हमारा signal तो हम क्या करेंगे? s की value हमारा यहाँ पर signal को exit करने के लिए क्या होना चाहिए? s positive होना चाहिए इसी को कहते हैं लापलास वह रोसी ठीक है? तो इसकी value कितना आ गए? e की पावर infinity zero e की पावर one की one minus one तो यह कितना आ गए? one upon s तो लापलास transform of ut जो होगा किसके equal होगा? one upon s रोसी क्या होगा? यहाँ से अब देखाता है? अगर ना पता हो तो मैं एक trick बता रहा हूँ सबसे पहले लापलास transform निकाल लो उसका ठीक है? इस type से निकाल लिए उसके बाद हमने देखने है उसके कितने पॉल्स है? यहाँ पर एक ही पॉल्स है अगर हमारा signal right-sided है ठीक है? मैं जो बोलता हूँ इसको लिख लेना अगर signal हमारा right-sided है जो रोसी होगा उन पॉल्स में से जो सबसे बड़ा पॉल्स होगा उससे जादा होगा ठीक है? यानि रोसी सबसे बड़े पॉल्स होगा यहाँ तो एक ही पॉल है? तो एस क्या उन चाहिए? हमारा रियल हो एस क्या उन चाहिए? greater than zero तो अगर इसको मैं graph फे draw करूँ तो वो किस टाइप कर दिखेगा? e sigma j omega तो greater than zero यानि यह बाला पार्ट ठीक है? तो यह क्या हो जागा हमारा यह खना रोसी तो यह बाला रोसी यह बाला यानि यह यह वो रीजन है जिसके लिए हमारा यूटी का लाप लाज टांस्वर्म एकजिट करेगा नेक्स्ट थर्ड वाला X T equals to RT RT की refination क्या होती है इसकी value T होती है for T greater than request to 0 और 0 होती है T less than 0 के लिए तो इसका अगर मैं Laplace Transform लगाता हूँ Laplace Transform of RT कितनी हो जाएगी तो इसकी limit कहा तक जाएगी 0 to infinity again जैसे UT के लिए लिखाता X T की जाएगी T दे रखा है into E की प्रावर माइनस ST DT अब यह करेंगे इसका integration कर दो इसको first बानो इसको second तो T into second वाले का integration limit लगाओ 0 to infinity minus 0 to infinity पहले वाले का differentiation यानि हो गया one दूसरे वाले का integration तो अगर मैं लिएट लगाता हूँ यहाँ पर देखो limit लगाओगा यह infinity हो जाएगा infinity E की पावर minus infinity minus जब 0 लगाओगा तो यह 0 हो जाएगा upon minus minus तो इसको मैं बाहर ले लिया तो यह कितना आगया one upon S अंदर क्या बचा 0 to infinity E की पावर minus ST DT ठीक है तो यह देखो E की पावर minus infinity 0 हो गया तो 0 minus 0 upon S यह सारा 0 हो गया तो यहाँ पर देखो कितना यह बचा one upon S E की पावर minus ST upon minus S 0 to infinity लाप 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 ट्रांस्पर्म of R T कितना आगया हमारा इस वाल S को मैं बाहर ले ले रहाँ one upon minus S square हो जाएगा इस पावर minus infinity E की पावर 0 तो यह E की पावर minus infinity हो गया 0 यह हो गया minus 1 तो कितना बचाएगा one upon S square तो R T का जो हमारा लाप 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 ट्रांस्पर्म होगा कितना होगा one upon S square और इसका ROC क्या होगा वही पोल्स को यहां से पोल्स केते आएंगे 0 को में दो पोल्स आएंगे दोनो यह origin पहूंगे तो सिंगनल RT यह सिंगनल होता है वो राइट साइड होता है तो एक ही पोल है इसमें तो क्या हो जाएगा हमारा ROC हो जाएगा Real low pass greater than 0 ठीक है तो ROC same इसके यह वाला बन जाएगा जो UT के लिए ROC है same RT के लिए बनेगा ठीक है यही क्या बनेगा ROC इसके लिए इसके लिए जो जैसा यह बनाया ऐसा ही RT के लिए बनेगा तो हमने इस वीडियो में तीन सिंगनल के बारे में जाना पहला UT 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 का लापलास होता 1 ठीक ROC कितना होता entire S plane दूसर पढ़ा हमने UT UT का होता 1 upon S ROC क्या होता greater than real part जो उसका क्या होन चाहिए S का यानि Sigma क्या होन चाहिए greater than 0 थर्ड पढ़ा हमने RT का RT का कितना होता 1 upon S square ROC क्या होन चाहिए यानि Sigma क्या होन चाहिए greater than 0 ठीक है इनके पता रहने चाहिए क्योंकि डारेक्ट हम signal में quotient में को use करेंगे तो वहाँ पर दिक्कत नहीं आएगे ठीक है इस वीडियो में इतना ही और थैंक्यू मिलते है next वीडियो में